वहीं रुक करते हैं अगली खबर की ओर, जहां दिनेशपुर में रामबाग आदिवासी शिव मंदिर में शिव भक्तों ने पूजा अर्चना की। इसके साथ ही मंदिर में स्थित साढ़े तीन सौ साल पुराने प्राचीन काल के शिवलिंग पर जल अभिषेक भी किया गया है। बता दें, मान्यता है कि प्राचीन काल के ये शिवलिंग को इसका जो आकार है वो घटता और बढ़ता रहता है और इस शिवलिंग पर जल चढ़ाने से भक्तों की सभी मुरादें पूरी होती हैं, जिसके चलते हर साल Mahashivratri के मौके पर क्षेत्र के हजारों कांवड़िए Haridwar से कंधे पर जल लेकर प्राचीन काल के शिवलिंग में चढ़ाते हैं। इसके साथ ही लाखों की संख्या में शिव भक्त पूजा अर्चना करने के साथ साथ शिवलिंग पर जल अर्पित करते हैं। शिवलिंग का जल अभिषेक किया जाता है और ये आस्था ही तो है जो भक्त अपने भगवान से जोड़ती है। इस मौके पर पांच दिवसीय एक ऐतिहासिक भव्य मेले का भी आयोजन किया गया है।
रहे हैं, सब जल चढ़ा रहे हैं, सबकी बाबा जो है मनोकामना ही पूरी हो रही है। ना महामाई चल रही है तो साठ साल से ऊपर के हैं आदमी बूढ़े जो है वो नहीं आ रहे हैं, और दस साल से नीचे बच्चे हैं उनको भी नहीं आ रहे हैं। तो कोरोना की सरकारी का हम पालन सब कर रहे हैं। हमारा परिवार में दो ही आदमी रहते थे तो परिवार हमारा बढ़ता नहीं था। तो परिवार में तीन लड़के हुए तो एक लड़का जो था हिंगलाज पहुंचा, हिंगलाज से फिर तुम्हारे को हिमालय पहुंचा। हम चंदान गणेशपुर है, आज चंदान गांव था हमारा, वहाँ रहते थे आदिवासी वाले। जब आन के वहाँ आए हैं तो अपने ग्राम से बोले कि सब जने चलो फलाने फलाने जगह हमारा शिव जी छिपे हुए हैं। तो जब पूरा गांव आया तो जब ढूंढा यहाँ घना घोर जंगल था ये, तब जब जंगल में ढूंढ करिए खोज करिए तो ये शिवलिंग मिला है। एक नीचे कुआं था वो भी मिला था।